तानिया भाटिया का जनब 28 नॉम्बर 1997 में चंडीगण में हुआ था वो एक भारतिय किरकेटर है और मुख्या रूपसिक विकेट की पर है वो पंजाब और उत्तरचेजर के लिए खेलती है और उनके वर्तमान में कोच आरपी सिंग है ICC ने भाटिया को 2018 में महिला किरकेट में पांच ब्रेकाउट सितारों में से एक के रूप में नामित कियागा उनकी मा का नाम सपना और पिता का नाम संजे भाटिया है उनके पिता सेंट्रल बैंक आफ इंडिया में काम करते हैं और अखिल भाटिया विस्टु विद्याले अस्तर पर किरकेट खेल चुके है उनकी एक बड़ी बहन संजना और एक छोटा भाई सहज है उनकी प्रारमविक सिक्सा डी एवी सीनियर सेकेंट्री स्कूल से हुई भाटिया के पिता स्वयम एक किरकेट खिलाडी थे और उनके चाचा भी इनका भाई भी अंडर 19 किरकेट टीम में सामिल हो गया है अपनी डी एवी अकैडमी के दिनों के बाद वह 11 साल की उमर में अंडर 19 पंजाब का परतिनिजित्तो करने वाली सबसे कम उमर की लड़की बन गई वह 16 साल की उमर में जल्द ही राष्ट की वरिष टीम में सामिल हो गई 13 साल की उमर में भाटिया 2011 में अंतर राज जी ये घरेलू टूनामेंट में पंजाब की वरिष टीम के लिए खेलने वाली सबसे कम उमर की खिलाड़ी बन गई 2015 में उन्होंने गुआ हाटी में अंतर जोर्नल क्रिकेट टूनामेंट में अंडर 19 उत्तर छीतर की ओर से कप्तानी की और खेल में 227 रन और 10 इस इस्टंपिंग की वह है दो साल के लिए एक पेसिवर मंदी में चली गई जिसने लगबग पूरी तरह से किरकेट में अपनी रुची खो दी और फिर उनकी मा ने अपने सपनों का पीछा करने के लिए उन्हें प्रेरित किया फिर उन्हें अंतराश्टिय किरकेट महिला T20 की सुरुवात 13 फरबरी 2018 को साउथ अफरीका के खिलाब किया बाटिया राश्टिय टीम का इस्सा बनने वाली चंडिगड की पहली महिला किरकेटर है बाटिया टीम में जर्सी नमर 28 पैंती है उन्होंने 11 सितंबर 2018 को स्री लंका के खिलाब महिला वंडे इंटरनेशनल की सुरुवात की तानिया बाटिया आप तर भारत की उर से 9 वंडे और 39 T20 इंटरनेशनल मैच खेल चुकी है